आज हम बनाने जा रहे हैं chocolate biscuit pudding. Hello guys, this is Dinesh and welcome to my channel. ये है chocolate biscuit pudding बनाने की सामग्री। यहाँ पे मैंने लिया है walnuts आधा cup, butter 50 gram, coco powder 3 चम्मच, ये कॉर्नफ्लावर है 1 चम्मच, पाउडर शुगर 100 ग्राम, ये milk powder 50 ग्राम, ये है coffee, और यहाँ पे लिया है मैंने बनाना, और ये हैं बिस्किट्स, ये है चॉकलेट बिस्किट है, और ये आधा लीटर दूध है। सबसे पहले हम एक कढ़ाई में अपने दूध को गर्म करेंगे। ये मैंने फुल क्रीम दूध लिया है यहाँ पे। फिर मैं डालूँगा ऊपर से इसमें milk powder. मैंने यहाँ पे milk powder डाल दिया है। अब हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और इसको उबालेंगे। हमने यहाँ पे अच्छे से मिक्स कर लिया है। जब तक ये उबलता है तब तक हम अपने बिस्किट्स को अलग कर लेंगे। यहाँ पे मैंने ये बर्बन बिस्किट लिए हैं। यहाँ पे मैंने इनको ऐसे लेना है, एक साइड में मैंने बिस्किट रखना है, दूसरे साइड में क्रीम रखनी है। ऐसे ही हमने सारा निकालना है। अब मैंने दूसरा पैकेट लिया है। यहाँ पे मैंने क्रीम और चॉकलेट बिस्किट अलग कर लिए हैं। अब रखेंगे इनको हम साइड में। हम अब देखेंगे हमारा दूध यहाँ पे अच्छे से उबल चुका है। देखिए ऊपर से मलाई भी जमने लग गई है। और अब हम बनाएंगे चॉकलेट बैटर। मैंने यहाँ पे एक बाउल लिया है, उसमें डालूंगा मैं 3 बड़े चम्मच coco powder के। फिर डालूंगा मैं इसमें चीनी 100 ग्राम, और ये लिया है मैंने butter 50 ग्राम, ये मैंने मेल्ट कर लिया है। और फिर डाल रहा हूँ मैं जो हमने क्रीम निकाली थी वो डाल दी। अब हम करेंगे इसको अच्छे से मिक्स। यहाँ पे कर लिया है हमने अच्छे से मिक्स। और अब लिया है मैंने यहाँ पे, ये मैंने लिया कॉर्नफ्लावर 1 चम्मच है। इसमें डालूंगा मैं पानी और इसको अच्छे से घोलूंगा।
और इसको डालूँगा मैं अपने बैटर में। हमने यहाँ पे कॉर्नफ्लावर का यूज़ इसलिए किया है, जो हमने यहाँ पे चॉकलेट का बैटर बनाया है इसको थिक करने के लिए। जब हम इसको मिल्क में डालेंगे, मिल्क हमारा अभी पतला है, आप देखिए अभी देखिए हमारा मिल्क अभी पतला है। अब अगर हम इसमें ये डालेंगे तो ये अच्छे से मिक्स नहीं होगा और then ये एकदम लिक्विड ही लिक्विड ही रहेगा। हमें एकदम थिक बैटर चाहिए जिससे हम अपनी Pudding बना सकें। देखिए अब हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और जो साइड में हमने जो मलाई लगाई है इसको भी हम अच्छे से निकालेंगे और इसको अच्छे से हमने उबालना है। देखिए यहाँ पे हमारा जो चॉकलेट बैटर है अभी उबलने लग गया है, देखिए, और कितना थिक हो चुका है। अब हम निकालेंगे इसको एक बाउल में। यहाँ पे मैंने निकाल लिया है इसको बाउल में। अभी ये बहुत गर्म है तो इसको हम कर देंगे रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे। और अब हम लेंगे एक बाउल में coffee. ये मैंने coffee ली है यहाँ पे 1 चम्मच, और फिर डालूँगा मैं इसमें पानी और इसको अच्छे से मिक्स करके इसका रिडक्शन बनाएंगे। coffee रिडक्शन बोलते हैं इसको। और अब हम काटेंगे अपने बनानास को। मैंने यहाँ पे एक बोर्ड ले लिया, इसमें मैंने अपने 2 बनाना ले लिए। हमने दोनों बनाना को छील लिया है। अब हम करेंगे इनको कट। यहाँ पे हमने अपने बनानास कट कर लिए हैं और अब हम करेंगे अपनी चॉकलेट Pudding बनाने की तैयारी। यहाँ पे मैंने सारी सामग्री ले ली है। सबसे पहले हम अपने जो बिस्किट्स हैं इनको हम जो हमने coffee और पानी का मिक्सचर बनाया था, रिडक्शन बोलते हैं जिसको, उसमें हमने डिप करके हमने इसको ऐसे ही सेट करना है और बाउल में डालना है। हमने सबसे नीचे बिस्किट की लेयर लगानी है। आप कोई सी बिस्किट यूज़ कर सकते हो, जैसे डाइजेस्टिव बिस्किट्स हो गए, या आपको और कोई बिस्किट्स चाहिए तो वाले भी यूज़ कर सकते हो। ऐसे ही हमने सबसे पहले नीचे एक लेयर बनानी है बिस्किट्स की। यहाँ पे मेरी लेयर बन चुकी है। अब हम डालेंगे इसमें बनानास। आप कोई और फ्रूट भी यूज़ कर सकते हो जो आपके घर पे अभी अवेलेबल है। यहाँ पे मैंने बनानास डाले हैं।
और अब मैं डालूँगा अपना जो हमने चॉकलेट का मिक्स बनाया था, मिक्सचर। देखिए ऊपर चॉकलेट चॉकलेट आ गई है और ये देखिए कितना थिक हो चुका है। अब हमने एक लेयर में डाल दिया है। अब हम इसको अच्छे से फैलाएंगे और ऐसे ही हमने रिपीट करना है। यहाँ पे हमने सारा रेडी करके रख लिया है। अब हम ऊपर से walnut डालेंगे। अब देखिए हम इसको अब सेट करने के लिए फ्रिज में रख देंगे 1-2 घंटे के लिए। 1-2 घंटे हो चुके हैं, हमारा मिक्सचर पूरा रेडी है। अब हम ऊपर से करेंगे इसमें गार्निशिंग। मैंने यहाँ पे लिया है ये sugar powder है, इसको हम अच्छे से स्प्रिंकल करेंगे। अगर आप चाहे तो जो आपके पास चॉकलेट है, biscuit है चॉकलेट के, तो आप उसको भी डाल सकते हो। फिर मैंने यहाँ पे डाला है, ये मैंने आलमंड्स लिए थे वो डाल दिए। और रेडी है आपका chocolate biscuit pudding. अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई है तो मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करिए। Thank you for watching.